Good morning to all of you. CPA online classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर chapter number 1 introduction of partnership अध्याय 1 साझेदारी का सामान्य परिचय को समझने वाले हैं। आइए सबसे पहले हम परिभाषा को समझने का प्रयास करते हैं। तो भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 की धारा 4 के अनुसार साझेदारी उन व्यक्तियों के मध्य पारस्परिक संबंध है जो किसी ऐसे व्यवसाय के लाभों को बांटने के लिए सहमत हुए हैं जिसका संचालन उन सभी के द्वारा या उन सभी की ओर से किसी एक के द्वारा किया जाता है। Definition of partnership under section 4 of Partnership Act 1932. Partnership is the relation between person who have agreed to share the profit of a business carried on by all or any of them for all. Class definition को पढ़ने के बाद इस डेफिनेशन को यदि हम डिटेल्स में समझना चाहें तो कुछ पॉइंट्स हमको यहाँ पर समझ में आते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट हमारे सामने आता है वो है पारस्परिक संबंध, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। इसका मतलब यह है कि जब भी दो या दो से अधिक व्यक्ति किसी कार्य को करने के लिए आपस में सहमत हो रहे हैं तो उन सभी के बीच में यहाँ पर एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है कि वो किसी कार्य को करना चाहते हैं, जिसे हमने क्या नाम दिया यहाँ पर, पारस्परिक संबंध, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। ठीक है, सेकेंड पॉइंट हम यहाँ समझ सकते हैं व्यवसाय। व्यवसाय का मतलब यहाँ पर है बिजनेस। तो जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में किसी कार्य को करने के लिए इकट्ठे होते हैं तो वो किसी कार्य मतलब वो किसी व्यापार को करना चाहते हैं। और व्यापार को करने का उद्देश्य क्या है, तो उद्देश्य है हमारे सामने यहाँ पर लाभों को बांटना, शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट। तो सभी पार्टनर्स यहाँ पर किसी बिजनेस को करने के लिए आपस में एकत्रित होते हैं, आपस में यहाँ पर कलेक्ट होते हैं और उसके बाद में उस बिजनेस को करने का उनका उद्देश्य क्या होता है कि प्रॉफिट अर्न करना। और प्रॉफिट को अर्न करने के बाद में उस प्रॉफिट को वो यहाँ पर आपस में किस प्रकार शेयर करते हैं, ये उनका उद्देश्य होता है। अब आगे हमने एक और पॉइंट यहाँ पर समझना है, संचालन, जिसको हम बोलते हैं ऑपरेशन, ऑपरेट। जो बिजनेस वो सभी व्यक्ति कर रहे हैं उस बिजनेस का ऑपरेशन या तो उन सभी के द्वारा किया जा सकता है या उन सभी के द्वारा किसी एक व्यक्ति के द्वारा उस व्यापार को संचालित किया, उस व्यापार को ऑपरेट किया जा सकता है। Partnership में जो व्यक्ति होते हैं उन्हें हम यहाँ पर व्यक्तिगत रूप से इंडिविजुअली यहाँ पर हमको पार्टनर्स कहेंगे और सभी पार्टनर्स को एक साथ यदि हम बोलना चाहें तो उसको फर्म के रूप में बोला जाता है।
जिस नाम से सभी पार्टनर्स अपने व्यापार को करते हैं, अपने बिजनेस को करते हैं, उसे फर्म का नाम कहा जाता है। तो क्लास, इस प्रकार हमने यहाँ पर डेफिनेशन को समझने का प्रयास किया है। तो ये डेफिनेशन Partnership के सेक्शन 4 के द्वारा बताई गई है। ये Partnership is the relation between person who have agreed to share the profit of a business carried on by all और any of them for all. साझेदारी उन व्यक्तियों के मध्य एक पारस्परिक संबंध होता है जो किसी ऐसे व्यापार के लाभों को बांटने के लिए सहमत हुए हैं जिसका संचालन उन सभी के द्वारा या उन सभी की ओर से किसी एक के द्वारा किया जाता है।